हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो बेटा आज हम किसकी बात करने वाले हैं कि आपकी हम ये बात करने वाले हैं कि न्यूटन को कैसे आइडिया आया कि आपकी जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है वो आपके डिस्टेंस के स्क्वायर पे इनवर्सली डिपेंड करती है। इस चीज को न्यूटन ने कैसे प्रूव करा और कैसे उसको ये आइडिया आया, वो हम आज इस वाले वीडियो में बात करने वाले हैं। उसने देखो बेटा इस चीज को लिया कैसे था, केपलर का जो थर्ड लॉ था जो आपको याद है, उस चीज का उसने यहां पर यूज किया था। ठीक है, कैसे यूज किया था, केपलर का थर्ड लॉ क्या था अगर आपको याद हो तो R cube is directly proportional to T square. ये चीज किसने बोली थी? आपके केपलर के थर्ड लॉ ने बोली थी। अगर आप यहां से देखें तो आप यहां पे जब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं तो यहां पर क्या आता है बेटा, आपका एक कांस्टेंट आता है। तो ये क्या हो गया बेटा, आपका एक कांस्टेंट हो गया। तो इस चीज को उसने यहां से एक पॉइंट उठाया और इस चीज को उसने आगे जाके यूज किया था। तो इस चीज को आप ध्यान रखना कि जो केपलर का थर्ड लॉ था उसने इस चीज को पॉइंट को यूज किया था, और कैसे यूज करके, इस पॉइंट को यूज करके उसने कैसे ये बात फाइंड आउट की थी कि जो आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स आती है वो आपके इनवर्सली स्क्वायर होती है डिस्टेंस के। हम इस बात को प्रूफ करने वाले हैं। तो केपलर के इस रिलेशन को उठा के उसने ये बात को कैसे प्रूफ करा, मैं आपको इसको डेरिवेशन के रूप में कराने वाला हूं। हालांकि ये टॉपिक आपसे एग्जाम में नहीं पूछता, बट आपके कॉन्सेप्ट वाइज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए इसके अंदर हम आगे देखते हैं। तो Newton got the idea of inverse square rule for the gravitation between the two bodies. दो बॉडीज के बीच में उसने ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई होती है, उसने कैसे लिया, उसने केपलर के थर्ड लॉ से उठाया था। ठीक है, उसने एक एजम्पशन मानी थी कि अब केपलर ने क्या बोला था कि अगर कोई प्लेनेट है, कोई आपका रिवॉल्व कर रहा है अराउंड the सन, तो वो किसमें करता है, आपका एक्लिप्स फॉर्म में करता है। बट उसने वहां पर एक एजम्पशन मानी कि वो आपका जो पाथ बनता है वो कैसा बनता है, circular. An important assumption made by the purpose that the orbit of the planet around the sun is circular. उसने ये वाली चीज को माना। केपलर ने क्या बोला था, केपलर ने बोला था कि जो वो ऑर्बिट बनता है वो आपका इलेप्टिकल होता है, बट इसने बोला कि वो ऑर्बिट कैसा बनता है, सर्कुलर बनता है। इसी चीज को यूज करते हुए उसने अपने आगे पॉइंट्स को डिस्कस किया था। तो चलिए उसने कैसे डिस्कस किया था, इन पॉइंट्स को हम यहां पर पढ़ रहे हैं। इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, ठीक है, और यहां पे साइड में रख देते हैं जिससे आपको दिखता रहे। तो आपको याद हो तो क्या आपका वहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स क्या आई थी, F equals to G M one M two upon R square, ऐसा कुछ आया था ना, जहां पे आपका जी और मास, आपका मास ऑफ द बॉडी हमेशा कांस्टेंट रहता है और जी भी आपका कांस्टेंट रहता है। तो उसने इस बात को यहां से लिख दिया था कि जो फोर्स होती है वो आपकी इनवर्सली प्रोपोर्शनल आती है इसके। उसको हमें ये चीज प्रूफ करनी है कि ये चीज आपकी कैसे आई थी, इस चीज को हमें यहां से प्रूफ करना है, ठीक है, कि ये इनवर्स लॉ का आइडिया उसको कैसे पता लगा। तो यहां पर उसने क्या एजम्पशन ली, उसने बोला कि आपका यहां पे मान लीजिए आपका सन है, तो सन के अराउंड आपका जो प्लेनेट रोटेट कर रहा है वो किस में रोटेट कर रहा है, आपके एक सर्कुलर पाथ में कर रहा है, ठीक है। और आपको मैंने एक बात बताई थी कि जो ये सर्कुलर पाथ में रोटेट करने के लिए इसको एक फोर्स चाहिए होती है, वो फोर्स को हम क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स बोलते हैं। तो आपकी सेंट्रीपिटल फोर्स किसके इक्वल आती है, आपकी सेंट्रीपिटल फोर्स इक्वल आती है M V square by R के। ये वाला पॉइंट आप याद कर लीजिएगा कि आपकी जो सेंट्रीपिटल फोर्स होती है वो किसके इक्वल आती है, आपकी M V square by R की। जो बाद में आपकी न्यूटन ने बोल दिया था कि ये आपकी सेंट्रीपिटल फोर्स ही किसमें कन्वर्ट हो जाती है, ग्रेविटेशनल फोर्स में हो जाती है। बट एज ऑफ नाउ के लिए आप ये बात ध्यान रखना, जहां पे m क्या है आपका मास है किसी भी ऑब्जेक्ट का, v क्या है आपकी वेलोसिटी है, ठीक है, और r क्या है आपका रेडियस है। तो यहां पर आपको पता है कि मास आपका कांस्टेंट होता है, तो आप क्या लिख सकते हैं, force is directly proportional to V square by R. आप इस चीज को ऐसे यहां पर लिख सकते हैं। पीछे वाले इक्वेशन को आप क्या कीजिएगा, इस इक्वेशन को आप फर्स्ट मान लीजिए, ठीक है। आपने फिर अब क्या किया, इस इक्वेशन को आपने ऐसे लिख दिया, ठीक है। अगर आपका ये सर्कुलर ऑर्बिट में है, अगर आपका ये सर्कुलर ऑर्बिट में है प्लेनेट, तो इस प्लेनेट ने यहां पर इस प्लेनेट की स्पीड क्या होगी, इस प्लेनेट की स्पीड को आप कैसे निकालेंगे, v equals to two pi r upon t. उसने सरकमफेरेंस कवर किया होगा, तो ये उसने डिस्टेंस कवर किया और इतने टाइम में किया। यहां से आपने वेलोसिटी लिखी तो ये टू पाई तो कांस्टेंट है आपका, ये टू पाई कांस्टेंट है, तो क्या होगा ये आपकी velocity is directly proportional to R by T. ये कुछ आपका रिलेशन यहां से आया। आपने क्या किया, यहां पर आपने ये क्या किया, दोनों साइड इनका क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, square on the both sides, कोई दिक्कत नहीं, इजी है आपका। और आपने यहां पे क्या किया, स्क्वायर जब आपने यहां पे कर दिया और आपने इसके साथ क्या किया, आपने इसी साइड एक आर को मल्टीप्लाई किया और एक आर को आपने डिवाइड किया। मैंने क्या बोला, आपने स्क्वायर किया, स्क्वायर करने के बाद एक आर को मल्टीप्लाई किया और एक आर को डिवाइड किया। तो यहां से क्या रिलेशन बन के आया, v square is directly proportional to r cube upon t square into में वन अपॉन आर. ये आर आपका इसके साथ चला गया तो ये क्या हो गई, आर क्यूब हो गई, हाँ कि ना। तो जरा आप अगर पीछे चलें तो ये रिलेशन आपको कुछ दिख रहा है, ये चीज क्या थी आपकी, जरा आप पीछे चलेंगे थोड़ा सा और पीछे चलिएगा, ये चीज क्या थी आपकी सर, ये चीज हमारी क्या थी, एक कांस्टेंट थी। तो उसने इसी चीज को यहाँ पे क्या यूज करा, एज अ कांस्टेंट लिख दिया। तो यहाँ पर एक्चुअल में हुआ क्या, तो ये चीज आपकी कन्वर्ट कर दी उसने और क्या लिख दिया कि v square is directly proportional to आपका क्या आ जाएगा, r cube upon T square था जो कांस्टेंट हो गया आपका, यानी constant upon one upon R. ये आपका कुछ वहां से रिलेशन उसने ड्राइव किया, ये उसने वहां से कुछ करा। और कैसे किया आपको मैंने बता ही दिया। यहां पे क्या आ गया था, v square is directly proportional to r cube upon T square into में वन अपॉन आर, ठीक है। और ये चीज भी क्या थी आपकी, कांस्टेंट थी, जो किसने बोली थी आपकी ये बात, केपलर ने बोली थी। तो मैंने क्या करा, इसको भी कांस्टेंट कंसिडर कर लिया, तो v square is directly proportional to one upon R मुझे कुछ निकल के आया। समझ में आ गया। अब मैं इस रिलेशन को, अब मेरे पास फाइनल रिलेशन आपका ये वाला है, अब मैं इसी रिलेशन को आपका यूज करने वाला हूं। क्या है रिलेशन, we square आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन आर के। तो इसी रिलेशन को मैं कहां यूज करूंगा, आपके फर्स्ट वाली चीज में यूज करूंगा। यहां पे कहां गया आपका, ये रहा। तो आपको देखा कि we square किसके इक्वल आ रहा था आपके, वन अपॉन आर के आ रहा था। तो आपने इसी को क्या किया, force is directly proportional to one upon R. इस we square को आपने किससे कन्वर्ट कर दिया, वन अपॉन आर से, जो आपने वहां पर देखा था, और ये आर आपका यहां पर है ही। तो यहां पे आपकी जो फोर्स थी वो किसके इक्वल आ गई आपकी, वन अपॉन आर स्क्वायर के इक्वल आ गई। समझ में आ गया। तो यही तो था ग्रेविटेशनल फोर्स आपकी आर के कैसे इन्वर्सली होती है, यही तो चीज थी। तो इस चीज को हमने प्रूफ कर दिया। मेरी बात को दोबारा ध्यान से समझना, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे आपने प्रूफ करा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसने क्या लिया, मैं आपको थोड़ा सा दोबारा एक बार समझा देता हूं। उसने क्या किया, उसने माना कि जो प्लेनेट आपके सन के अराउंड रोटेट कर रहा है वो कैसा है आपका, ये आपका जो पाथ है ये कैसा है बेटा आपका, सर्कुलर पाथ है, ठीक है। और अपने को प्रूफ क्या करनी थी, ये चीज आपकी यहां पर अपने को प्रूफ करनी थी, ठीक है। तो यहां पे इस चीज को अपने को प्रूफ करना था, तो हमने क्या किया, हमने पहले ये अजम्पशन माना, ठीक है। दूसरी बात आपको मैंने बताया था कि ये प्लेनेट को अगर आपके सन के अराउंड रोटेट करना है तो इसको क्या चाहिए होती है, आपकी सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होती है, और वो सेंट्रीपिटल फोर्स आपकी किसके इक्वल आती है, F equals to M V square by R. R M क्या होता है आपका कांस्टेंट, तो इसीलिए हमने क्या लिख दिया था यहां पर directly, F is directly proportional to V square by R.
ये रिलेशन हमने कुछ लिखा था, ठीक है। ये अपने को क्या करना था, प्रूफ करना था, और ये अपने को आपका पता लगा, ठीक है। और इसी चीज को आप यहां पर देख सकते हैं, मैंने यही चीज आपकी यहां पर लिखी थी। दूसरी चीज हमने क्या करा, हमने माना कि ये आपका सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, तो इसने कितना डिस्टेंस यहां पे ट्रेवल किया होगा, इस सर्कल का सर्कमफेरेंस, that means 2 pi r, और टाइम पीरियड कितना लगा होगा इसको कवर करने में, टी। तो डिस्टेंस अपॉन टाइम आपका क्या कहलाता है, आपका यहां पर वेलोसिटी या स्पीड आपका यहाँ पे कंसिडर किया जाता है, ठीक है। 2 पाई क्या है आपका, कांस्टेंट है, तो इस चीज को मैंने कैसे लिख दिया, v is directly proportional to आपका यहाँ v is directly proportional to r by t लिख दिया, ठीक है। जिसको अगर आप ध्यान से देखें तो हमने यहां पर सॉल्व किया था, इसको हमने r by T कर दिया। उसके बाद क्या किया हमने, इसका स्क्वायर किया, स्क्वायर किया और हमने r से मल्टीप्लाई किया, r से डिवाइड किया। अगर मैं इस चीज को यहां ना लिखूं तो आपकी सेम बात है, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, यहां पे इसको r से मल्टीप्लाई किया, r से डिवाइड किया, तो r से जब मल्टीप्लाई हो गया तो ये क्या बन गया, r cube by t square बन गया। और ये क्या था आपका, ये आपकी चीज केपलर बोल के गया था। अगर आप शुरू में देखें तो केपलर ने आपकी यही बात बोली थी, क्या बोली थी कि आर क्यूब इंटू में टी स्क्वायर, यानी r cube by t square आपका एक क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो इसी चीज को मैंने यहां पर कांस्टेंट को कंसिडर कर लिया। तो यहां से क्या निकल के आया, v square is inversely proportional to one upon r. इसी रिलेशन को मैंने यूज करा कहां पर, आपके इस वाले पॉइंट में यूज करा, ठीक है। We square by are लिखा था ना, तो इसी we square आपका ये किस में कन्वर्ट हो गया, वन अपॉन are में हो गया। और यहां से आपको ये रूल निकल के आ गया, F is inversely proportional to one upon r square. और इसी को आप किसके नाम से जानते हैं, Inverse Square Rule के नाम से जानते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? तो आपने क्या देखा कि न्यूटन ने आपके किसकी बात को यूज करा, आपके केपलर की बातों को यूज करते हुए, केपलर के थर्ड लॉ को यूज करते हुए उसने अपना ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए आपका ये पूरा कुछ रूल निकाल के दिया। क्लियर हो गई वाली बात। जरा आप यहां से आगे चलेंगे तो आप जरा इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहां पर पढ़िएगा कि न्यूटन का जो थर्ड लॉ था वो आपका इस चीज के यहां पर एकदम परफेक्ट बैठता है। क्या था कि Newton third law of motion also hold for good, good of gravitation. क्या था थर्ड लॉ कि अगर आपका कोई ऑब्जेक्ट एक्शन करता है तो उसके ऊपर रिएक्शन जरूर होती है। ये बात आपके थर्ड लॉ ने बोली थी। तो न्यूटन ने बोला कि जो भैया मैंने थर्ड लॉ दिया है वो आपके gravitation के लिए भी एकदम परफेक्ट बैठता है। मतलब अगर आपका ये मान लीजिए अर्थ है, ये आपकी अर्थ है और ये क्या है आपकी कोई भी ऑब्जेक्ट है, तो अगर अर्थ इसको अपनी तरफ खींचने के लिए फोर्स, अट्रैक्टिव फोर्स लगा रही है, तो ये ऑब्जेक्ट भी अर्थ को खींचने के लिए अपनी क्या लगाएगा, आपका फोर्स लगाएगा। तो उसने बोला कि जो मेरा थर्ड लॉ था, every action there is an equal opposite reaction, इस चीज को भी कंसिडर किया जाता है। और उसने बोला कि मेरा थर्ड लॉ gravitation के पर्पस में भी आपका फिट बैठता है। समझ में आ गई बात। सेकंड पॉइंट आप पढ़ें तो यहां पर यही लिखा है कि this mean when earth exert and force of attraction on an object, तो आपका ऑब्जेक्ट भी क्या करता है, इक्वल फोर्स को एक्सर्ट करता है अर्थ पे इन अपोजिट डायरेक्शन। समझ में आ गई वाली बात। अब आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट होने लग रही होगी। अब आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं, इससे तो आपकी कंफ्यूजन और क्रिएट हो रही होगी। क्या क्वेश्चन है कि अगर आपका ये स्टोन है, मान लीजिए आपका ये स्टोन है या बॉल है, आपने क्या करा, इसको बिल्डिंग से नीचे की तरफ छोड़ा, तो आपको पता है कि यहां पे क्या है सर, हमारी अर्थ है, ये हमारी अर्थ है, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपने जिस बॉल को ऊपर से छोड़ा और आपने देखा कि नीचे अर्थ है, तो ये बॉल कहां हो रही है आपकी, अट्रैक्ट हो रही है कहां पे, अर्थ पे। तो अर्थ ने क्या करा, इसके ऊपर फोर्स लगाई, अर्थ ने इसके ऊपर फोर्स लगाई कहां पे, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। ये फोर्स किसने लगाई, ये फोर्स आपकी अर्थ ने लगाई, किसके ऊपर, स्टोन के ऊपर लगाई। अर्थ ने लगाई फोर्स आपकी स्टोन के ऊपर, जिससे हम देख सकते हैं कि ये जो स्टोन है आपका अर्थ के टुवर्ड्स अट्रैक्ट हो रहा है। बट न्यूटन ने यहां पर एक और बात बोली, न्यूटन ने बोला कि भैया ये लॉ हमारा आपका थर्ड लॉ को भी वेरीफाई करता है। न्यूटन का थर्ड लॉ क्या था, मेरी बात ध्यान से समझना, कंफ्यूज मत होना। ये स्टोन आपका अर्थ की तरफ आया, ये स्टोन को हमने ऊपर से छोड़ा तो ये स्टोन नीचे गिरने लगा। ये नीचे क्यों गिरा, क्योंकि अर्थ ने इसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाई, और ये ग्रेविटेशनल फोर्स कहां लगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगी, तो ये आपका नीचे की तरफ खिंचता हुआ आ रहा है। ये फोर्स की आपकी वैल्यू क्या थी, अगर मैं बात करूं, आपको ये पता है कि फोर्स किस पे डिपेंड करती है, G M one M two upon R square, पता है आपको, समझ में आया। अब आपका न्यूटन ने क्या बात बोली, न्यूटन ने यह बात बोली कि अगर ये अर्थ, अगर ये अर्थ इस स्टोन को नीचे की तरफ खींच रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स लगा रहा है, तो इसका मतलब है कि ये आपका जो स्टोन है, ये जो स्टोन है ये भी क्या करेगा, अर्थ को ऊपर की डायरेक्शन में खींचेगा। मेरी बात समझ में आई? क्यों? क्योंकि यहां पे अर्थ ने क्या करा, इसके ऊपर एक्शन करा, नीचे की तरफ खींचा। Every action, every action there is an equal and opposite reaction. Action ये हुआ, रिएक्शन ऊपर गया। तो हमें भी तो अर्थ को ऊपर की तरफ आना पड़ेगा, क्योंकि न्यूटन बोल के गया कि ये अर्थ को कहां आना था, ऊपर की तरफ आना था। बट हम तो देख ही नहीं पाते, हमें तो लगता ही नहीं कि अर्थ ऊपर जा रही है।
क्या आपने इसको छोड़ा, इसने आपने अपने मार्कर छोड़ा, ये मार्कर यहां आया, तो ये मार्कर ऊपर से नीचे क्यों गिरा? क्योंकि नीचे अर्थ थी, अर्थ ने आपके इस ऑब्जेक्ट पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में अट्रैक्टिव फोर्स लगाई, इसी वजह से ये मार्कर नीचे गिरा। पर न्यूटन एक और बात बोल के गया, क्या? कि अगर अर्थ आपके इस मार्कर को नीचे की तरफ खींच रहा है तो ये मार्कर भी आपके अर्थ को ऊपर की तरफ खींचेगा, ये आपका मार्कर भी अर्थ को ऊपर की तरफ खींचेगा। मेरा आपसे क्वेश्चन है, आपका ये जो स्टोन है, आपका जो मार्कर है, वो तो आपको नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, बट आपको ये अर्थ ऊपर खींचती हुई दिखाई क्यों नहीं दे रही? If a stone also exert an equal and opposite force, आपका जो ये स्टोन है वो ऊपर की डायरेक्शन में इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाता है अर्थ के ऊपर, तो ये हमें अर्थ जो है आपकी वो ऊपर जाती हुई दिखाई क्यों नहीं देती? मेरा क्वेश्चन आपसे ये है। समझ में आया? अब मैं आपको यहां पे आंसर बताता हूं, मेरे आंसर बहुत ध्यान से सुनना। ये बात बिल्कुल भी गलत नहीं है कि स्टोन आपके अर्थ को ऊपर की तरफ नहीं खींचता, ये बात बिल्कुल ठीक है कि जो आपकी फोर्स लग रही है ऊपर, ये आपकी जो फोर्स लग रही है कौन लगा रहा है? स्टोन लगा रहा है। किसके ऊपर? अर्थ के ऊपर। सर जो आपका स्टोन है वो अर्थ के ऊपर फोर्स लगा रहा है ऊपर की डायरेक्शन में, ये बात बिल्कुल ठीक है। ये वाली फोर्स और ये वाली फोर्स दोनों क्या होती हैं? इक्वल एंड अपोजिट होती हैं। ये बात आपका न्यूटन का थर्ड लॉ बोल के गया और उसने बोला कि ये चीज gravitation में भी होल्ड करती है। तो ये वाली चीज अपने को समझ में आ गई। हमको ये वाली चीज तो ऑब्जर्व हो रही है कि स्टोन आपका नीचे की तरफ खिंच रहा है अर्थ की तरफ, बट हमें ये चीज नहीं हो रही कि स्टोन आपका जो अर्थ के ऊपर फोर्स लगा रहा है कि अर्थ भी ऊपर डायरेक्शन में खींच रही है। ये इसी वजह से नहीं होता। ये वाली फोर्स आप, ये फोर्स लगती तो है बट हमको दिखती नहीं है, मतलब हमको एक्सपीरियंस नहीं होती है, हमको ये वाली फोर्स आपकी एक्सपीरियंस नहीं होती है। क्यों नहीं होती सर ये वाली फोर्स? बिकॉज आपके स्टोन का जो मास है वो क्या है, बहुत कम है। अगर स्टोन का जो मास है वो कम है तो ये बात आपको पता है कि जो फोर्स लगती है यहाँ पे gravitation फोर्स, वो डायरेक्टली डिपेंडेंट होती है आपके मासेस पे। अगर स्टोन का मास कम है तो यहां पर लगने वाली जो ग्रेविटेशनल फोर्स है जो अपोजिट डायरेक्शन में लगेगी वो भी क्या होगी, कम होगी। मास कम तो फोर्स कम, अगर मास कम तो फोर्स कम, तो इसी वजह से जो अर्थ आपकी ऊपर मूव तो करेगी बट इतनी स्मॉल डायरेक्शन, इतनी स्मॉल फोर्स से करेगी कि हम उसको देख नहीं पाएंगे, ना तो एक्सपीरियंस कर पाएंगे।
समझ में आया कि नहीं आया ये रीजन बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये। इसी का नाम बेटा फिजिक्स है। जितना आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, जितना ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लैरिटी करेंगे, उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा है। तो अगर एक बार हम रिवाइज करें कि हमने क्या पढ़ा, केपलर ने आपका क्या किया था, थर्ड लॉ को आपका निकाल के दिया था। न्यूटन ने उसी थर्ड लॉ को यूज करते हुए अपना इनवर्स लॉ ऑफ प्रोपोर्शन दिया। केपलर ने क्या बात बोली थी, R cube is directly proportional to T square, यानी R cube by T square आपका क्या आता है, एक कांस्टेंट आता है। केपलर आपके प्लेनेटरी मोशन के बारे में सारे लॉज दे गया था, बट उसने प्लेनेट की मूवमेंट अराउंड द सन को एक्सप्लेन नहीं की थी। उस चीज को एक्सप्लेन किसने किया, उस चीज को आपके न्यूटन ने एक्सप्लेन किया। न्यूटन ने बोला कि कोई भी प्लेनेट आपके सन के अराउंड रोटेट करता है, वो किसकी वजह से करता है, आपके ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से करता है। हमें पता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को घूमने के लिए आपकी एक सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होती है। न्यूटन ने यही बात बोली कि जो वो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो आपकी क्या बन जाती है, ग्रेविटेशनल फोर्स बन जाती है। समझ में आ गया। फिर उसने प्रूफ कराया मैंने आपको कि वहां पर उसने आपका फोर्स जो था वो directly proportional to one upon R square कैसे निकाला, और केपलर का थर्ड लॉ यूज करते हुए उसने निकाला। दूसरी चीज उसने क्या बोली कि अगर आपका कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिर रहा है तो मतलब आपका जो ये ऑब्जेक्ट है ये आपका नीचे क्यों गिर रहा है, क्योंकि अर्थ आपकी क्या लगा रही है, इसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रही है। न्यूटन के थर्ड लॉ ने बोला कि ये जो बात है वो आपकी न्यूटन के थर्ड लॉ को भी होल्ड करती है। इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट को अगर ये अर्थ नीचे की डायरेक्शन में खींच रही है, अगर ये ऑब्जेक्ट को अगर आपकी अर्थ नीचे की डायरेक्शन में खींच रही है तो ये ऑब्जेक्ट आपके अर्थ को भी कहां खींच रहा है, ऊपर की डायरेक्शन में खींच रहा है। क्यों? क्योंकि every action there is an equal opposite reaction. तो मैंने आपसे क्वेश्चन क्यों पूछ-, क्या पूछा कि ये मार्कर मुझे ऊपर से नीचे गिरता हुआ तो दिख रहा है, बट मुझे ये अर्थ ऊपर मूव करती हुई नहीं दिख रही। और इसका रीजन क्या था कि आपका ऑब्जेक्ट तो इसलिए दिख रहा है क्योंकि इस, क्योंकि ये आपकी अर्थ क्या कर रही है, अर्थ इसको फोर्स लगा रही है। बट ऑब्जेक्ट ने जो अर्थ के ऊपर फोर्स लगाई, जो ऊपर डायरेक्शन में मूव कर रही है, वो हमें क्यों नहीं दिख रही? वो इसलिए नहीं दिख रही क्योंकि इस ऑब्जेक्ट का मास बहुत कम है, और अगर मास कम होता है किसी का तो वहां पर लगने वाली ग्रेविटेशन फोर्स भी क्या आती है, कम आती है। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ ये सारे पॉइंट? आई होप मुझे लग रहा है कि आपको ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, अगर आपको ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे तो, अगर नहीं हुए तो एक बार वीडियो को दोबारा देखो, इन पॉइंट्स को आप की पॉइंट्स की तरह नोट करो, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में कंसेप्चुअल वे में पूछ सकते हैं।
और आगे तक का आपके कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पे क्लियर करा दिए। If you like this video और आपको पसंद आया हो मेरा कॉन्सेप्ट और मेरा पढ़ाने का तरीका, तो प्लीज हमारे RS Aggarwal official YouTube channel को सब्सक्राइब करना। और कोई भी डाउट हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में देना, मैं आपके डाउट्स को जरूर आंसर करूंगा। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप वो बता ही सकते हैं, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं। तो यहाँ तक आज का आज के लिए हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम अपना फ्री फॉल स्टार्ट करेंगे कि आपकी ऑब्जेक्ट जब गिरता है आप फ्रीली तो उसके साथ क्या-क्या घटनाएं होती हैं, वो सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। Till then take care, bye bye.